गले की डिजाइन बनाने के लिए हमने बकरम लिया है। बकरम की चौड़ाई साढ़े बारह इंच है और बकरम की लंबाई साढ़े आठ इंच है। अब हमें बकरम को ऐसे फोल्ड कर लेना है और यहाँ से हमें तीन इंच की चौड़ाई नापनी है। अब हमें गले की लंबाई नापनी है तो हमने गले की लंबाई पाँच इंच ली है। अगर आप गले की लंबाई बड़ा करना चाहते हैं तो साढ़े छः इंच लें या सात इंच लें। अब हम ऐसे लाइन अप करेंगे नीचे की साइड से। अब हम यहाँ से लाइन अप कर लेंगे जहाँ पर हमने तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाया है। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हमें यहाँ से एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है तो यहाँ से ऐसे हमें एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगा लेना है। अब हम इसे हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे। इस साइड से भी लाइन अप कर लेना है। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हमें बिल्कुल इसी शेप में एक एक इंच की ऐसे चौड़ाई नापनी है और टिक लगाते हुए हमें इसे अच्छे से लाइन अप कर लेना है। तो ये देखिए हमने इसे लाइन अप कर लिया है। लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब हमें इस लाइन की कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए हमने गले के डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी इसकी कटिंग कर लेनी है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। हम इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देंगे। तो ये देखिए हमने गले के डिज़ाइन को कपड़े पे चिपका दिया है। अब जो हमारा सूट का कपड़ा है हम उसे ओपन कर लेंगे। तो ये हमारा सूट का कपड़ा सीधा है तो हमें इसे उल्टा कर लेना है ऐसे। और जो हमारा गले का डिज़ाइन है वो ले लेना है। गले के डिज़ाइन में किनारे की साइड से हमें ऐसे कट कर लेना है। प्रॉपर शेप में हमें कपड़े की कटिंग कर लेनी है। अब हम बीच में ऐसे सीधी सिलाई चलाएंगे और यहाँ पे हम सिलाई को स्टॉप कर देंगे। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब जिस शेप में हमारे बकरम का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो ऐसे हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अंदर के साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करनी है। तो सिलाई के बगल में हम ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद हमें बकरम को परफेक्ट शेप में फोल्ड करने के लिए गले के डिजाइन में ऐसी छोटी-छोटी कट कर लेनी है, जिससे हमारा बकरम आसानी से फोल्ड हो जाएगा और हमारे डिजाइन में कहीं भी सिकुड़न नहीं आएगी।
अब हम कपड़े को ऐसे सीधा करेंगे और बकरम को भी फोल्ड करके सीधा कर लेंगे। इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए हमने इस्त्री कर लिया है। अब हमें चौकोर शेप में कटा हुआ दो कलर का कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे हम। अब हमें कपड़े को ऐसे ऊपर नीचे ज्वाइंट करना है। ये देखिए ऐसे आपको ऊपर नीचे ज्वाइंट करते हुए एक साइड से फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेना है। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे वाले डिज़ाइन को भी तैयार करेंगे कपड़े को फोल्ड करके। किनारे की साइड से यहाँ से फोल्ड करेंगे और पहले वाले डिज़ाइन में यहाँ पर ऐसे लगाकर सिलाई चला देंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से आपको इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। सारे डिज़ाइन को बनाते हुए एक दूसरे में ज्वाइंट कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करना है, तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें इस डिज़ाइन को गले की डिज़ाइन में लगाना है। तो ये रहा हमारा गले का डिज़ाइन। गले की डिज़ाइन में हमें इस डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाना है। ये देखिए ऐसे हमें अंदर की तरफ डालते हुए लगाना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इस बॉर्डर वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। डिज़ाइन पे सिलाई चलाते समय कपड़े को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी यहाँ से कट कर लेना है हमें एक्स्ट्रा कपड़े को। अब हमें इस डिज़ाइन को और भी सुंदर बनाने के लिए इसमें हम गोल्डन कलर का लेस ऐड करेंगे। तो ये रहा हमारा गोल्डन कलर का लेस, इसे हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है और जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में इसे लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें गले के डिजाइन में मोती लगाना है, तो हमें मोती हाफ कटा हुआ मोती लेना है। जो गोल शेप वाला मोती होता है वो नहीं लेना है, हाफ कटा हुआ मोती लेना है और डिजाइन में ऐसे लगा देना है। तो फ्रेंड हमारा डिजाइन बनके कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching my video.